हाल ही में uttar pradesh में पंचायत चुनाव निपट चुके हैं। इस दौरान कई जगह पुलिस के जवान कोरोना वायरस के बीच भी डटे रहे और सभी मुश्किलों का डटकर सामना किया। कई जगहों से जहां एक तरफ हिंसक वारदातों की खबर सामने आई तो कई जगहों से पुलिस के साथ मुठभेड़ की खबर भी सामने आई, लेकिन हर जगह पुलिस मुस्तैदी के साथ अपने कार्य में लगी रही और अपनी जिम्मेदारी को पूरा किया। तो वहीं मामले में कई जगहों पर ऐसी भी खबरें आई जहां पर पुलिस की ओर से लापरवाही भी देखने को मिली। ये मामला गोरखपुर जिले का है, जहां SSP ने एक सिपाही को सस्पेंड कर दिया है। दरअसल सिपाही की ड्यूटी कुशीनगर में लगाई गई थी, लेकिन वो ड्यूटी छोड़कर चुनाव का प्रचार प्रसार करने लगा था। SSP ने अनुशासनहीनता की कार्रवाई करते हुए सिपाही को सस्पेंड कर दिया है। आइए अब आपको मामले की जानकारी देते हैं। दरअसल सिपाही सुधीर कुमार गोरखपुर जिले में यातायात पुलिस में तैनात है। पंचायत चुनाव के अंतिम चरण में सुधीर कुमार की ड्यूटी 29 अप्रैल को कुशीनगर पंचायत चुनाव में लगाई गई थी, लेकिन वो ड्यूटी पर ना जाकर अपने गांव पोकलिया चला गया और प्रधान प्रत्याशियों के साथ मिलकर, उनके समर्थकों के साथ मिलकर बिना अनुमति के जुलूस में निकल पड़ा और उसमें शामिल भी हुआ। थाना पोकलिया जनपद बस्ती में सिपाही के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत हुआ है और मामले को SSP दिनेश कुमार पी ने संज्ञान में लेते हुए सिपाही को उक्त कृत्य के संबंध में अपने कर्तव्य के प्रति लापरवाही और गैर जिम्मेदाराना तरीके से मनमानी करने पर उसको सस्पेंड कर दिया गया है और तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है और उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की गई है और जांच भी बिठाई गई है। सिपाही पर कार्रवाई करते हुए SSP दिनेश कुमार पी का कहना है कि ड्यूटी और अपना कर्तव्य के प्रति लापरवाही किसी भी दिशा में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बता दें कि इस तरह के कई मामले सामने आए हैं जहां पुलिस के जवान ड्यूटी छोड़कर चुनाव प्रचार में लगे हुए थे। इन सभी के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और साथ ही जो भी मामले का दोषी होगा उसको सजा जरूर दी जाएगी। इस खबर पर आपकी क्या राय है और पुलिसकर्मियों की इस लापरवाही पर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताइएगा। VK News से अभिराज की रिपोर्ट। धन्यवाद।